डूस्तों आज हम बात करेंगे नोट्बुक मेकिंग बिजनस के बारे में दोस्तों चाहे हम स्कूल में हो कॉलेज में हो घर में हो ऑफिस में हो जॉब में हो या कहीं भी हो हमें नोटबुक का उप्योग लगता ही लगता है दोस्तों यह जो बिजनस है यह FMCG में आने वाला बिजनस है जो fastest moving consuming good होता है उसमें आने वाला यह बिजनस है क्योंकि इसमें आपको हमेशा इस चीज़ की ज़रवर पढ़ती ही पढ़ती है तो दोस्तों ऐसे में यह कभी मंदी आगी नहीं सकती इसलिए जो बिजनस है यह काफी स्कोप वाला बिजनस है तो दोस्तों आज हम इसी बिजनस के मारा में बात करेंगे के notebook के लिए आपको कौन से बनाने के लिए आपको कौन से मजीनरी क्या शकता होगी कौन से जरूर सबसे पहले सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि हम इसी तरह के innovative idea लाते रहते हैं तो दोस्तों अगर बात करें इस बिजनस की तो notebook making बिजनस के लिए आपको जो machine way required होता है वो आप single face में भी चला सकते हो और three face में भी ना आपको ज़्यादा बड़ा load चाहिए ना आपको ज़्यादा बड़ा connection चाहिए आप gray lo light पे भी इसको शुरू कर सकते हो तो रही बात इसकी जगा की कितने जगा चाहिए आपको तो आप इसको 200 से 300 square fit के area में भी set up कर सकते हो थोड़ी सी जगा में भी machine लगा के gray lo light की बिली यूज़ करके आप इसको असानी से अपना business शुरू कर सकते हो तो दोस्तो हमारे पास जो machine आती हैं वो तकरीबन 2 लाग से लेके आपकी 14 लाग तक की आती है जैसे का आपका budget हो जैसे का आपका investment हो आप उसे हिसाब से machine लगा कर अपना काम शुरू कर सकते हो तो जो machine हैं वो सारी आपको screen पर दिएगे numbers पर contact करके आप सारा पता कर सकते हैं तो चलिए देख लेते हैं कि ये machine कैसे work करती हैं क्या क्या model होते हैं और कैसे इनका सारा working procedure होता है तो दोस्तों अगर हम बात करें इसमें लगने वाले आपके raw material की तो इसमें आपके दोर चीजों का requirement होता है एक रहता है अंदर वाला ruled paper जिस पे हम copy पे लिखते हैं और एक बाहर वाला title paper होता है जो आप screen में printed देख सकते हो तो इन दोनों को हमने आपस में stitch करना होता है फिर folding होता है फिर squaring होता है और फिर cutting होता है जो हमारा अंदर वाला ruled paper है वो तकरीबन हमें market में 70-80 रुपे kg के बीच में मिल जाता है जो हम अच्छी quality जो जैसे की classmate का होता है वो लेना चाहे दो अगर इससे कम quality का भी चाहिए हो तो वो भी मिल जाएगा तो ये दो raw material हमें चाहिए होते है एक अंदर वाला paper और एक बाहर वाला title जो title paper है वो छोटी copy का आपको 1.5 से लेके 5.5 रुपे तक का पड़ेगा और बड़ी copy का आपको 3.5 से लेके 4.5 रुपे तक पड़ेगा ज पारे में जिसमें हमारे पास तीन मशीनों का setup आता है एक सबसे पहले notebook stitching machine motorized जिसमें आपने notebook को fold करके बीच में रखके pin करते जाना है जिससे आपका stapler का pin लगेगा दूसरे नंबर पे आती है हमारी edge squaring machine notebook को pin होने के बाद edge squaring machine में डाल के उसको पीछे से square किया जाता है उस manual paper cutting machine होती है edge squaring में जाने के बाद double double copy को single में convert करने के लिए और waste paper cutting करने के लिए हम cutting machine का इस्तिमाल करते हैं कर दो कर दो कर दो झाल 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 झाल